<clears throat> देखिए Variable Separable में आपने क्या पढ़ा? आपने पढ़ा कि भैया देखो अगर d y by d x function of x y हो, जो कि हो गई होगा, ठीक है, तो x वाला अगर फंक्शन डी एक्स के साथ आ सकता है पूरा का पूरा, और y वाला फंक्शन dy के साथ आ सकता है, तो आप अलग अलग इसको इंटीग्रेट कर दो, काम चल जाएगा। नहीं समझे? कभी कभी अब नहीं आ सकता है तो, तो छोड़ दो क्वेश्चन, लिख दो it is not variable separable, so how can I solve, उसके लिए आगे मेथड बताया जाएगा। कभी कभी क्वेश्चन एक ऐसा आता है जिसको कि हम वेरिएबल Separable में जो है सेपरेट कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं जरा समझिएगा। अगर आपको ऐसा कुछ लिखा हो, अगर ऐसा कुछ लिखा हो कि x plus y plus c ऐसा कुछ एक साथ लिखा हो, पूरा ग्रुप, पूरा ग्रुप एक साथ लिखा हो, तो इस पूरे ग्रुप को कुछ मान लीजिए, जैसे मान लिया x plus y plus one, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, मतलब जब पूरा का पूरा ग्रुप x और y का एक साथ लिखा हो तो उस पूरे ग्रुप का कुछ नाम दे दो, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल ले लें, ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ में आएगा। जैसे मान लीजिए, मतलब इसका फंडा तो यही है आपका, सुन लीजिएगा, d y by d x क्या लिखा है, a x plus b y plus c, ये पूरा ग्रुप एक साथ है, उसमें साफ साफ दिखेगा आपको कि पूरा ग्रुप एक साथ एक्स वाई के चल रहा है। तो इस पूरे का एक नाम दे दो, हमने माना कि let a x plus b y plus c को हमने वी मान लिया। <clears throat> तो प्रॉब्लम ये तो पूरा वी में कन्वर्ट हो गया ना, अब काहे का वाई, वाई बचा ही नहीं। अब इसको एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दो, भाई आपको d y by d x चाहिए ना, अब तो डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा, a plus b d y by d x बराबर d v by d x, क्यों we constant तो है नहीं, वी भी तो एक्स वाई का फंक्शन है। तो यहाँ से d y by d x की वैल्यू क्या मिलेगी, d v by d x minus a upon b, ये मिल जाएगा, नहीं मिलेगा ना। और जब उठा के यहाँ रखेंगे तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा one upon b d v by d x minus a is equal to v. <clears throat> ये माइनस ए उधर जाके क्या हो जाएगा अगले स्टेप में, प्लस का ए, और बी उधर जाके क्या हो जाएगा, इंटू का बी। अब बताओ ये पूरा वी का फंक्शन है भाई, कांस्टेंट की क्या वो दिक्कत है, तो इस पूरे को वी के साथ ले आओ, तो डी वी के साथ ले आओ आप, चाहे बी को लाओ चाहे ना लाओ, ए प्लस we और डी एक्स को ले जाओ बी के साथ, कोई दिक्कत, इंटीग्रेट कर दो। तो अब आपका वी के टर्म में यहाँ इंटीग्रल हो जाएगा और एक्स के रेस्पेक्ट में वहाँ हो जाएगा, आंसर आ जाएगा। अब बाद में वी जहाँ पर आए वहाँ क्या लिख दोगे, a x plus b y plus c. ये पहचानेंगे कैसे, जब आपको ऐसा लगे कि पूरा एक्स वाई का ग्रुप एक साथ लिखा है, ऐसा लगेगा, अपने आप दिखेगा, तो वहाँ पर उसको वी मान लीजिए बस। इसको कहते हैं वेरिएबल Separable में रिड्यूस कर देना, मतलब रिड्यूस है नहीं, उसको रिड्यूस किया जा सकता है। अब एक आध क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन है d y by d x plus one is equal to e to power x plus y. देखिए वैसे तो ये वेरिएबल Separable में हो सकता था, कैसे? हमने बताया इसको ई टू पावर एक्स लिख दो और into e to power y लिख दो, और इधर क्या लिखा है डी वाई बाई, अगर इतना लिखा होता तो हम क्या करते, डी एक्स को उधर ट्रांसफर कर देते और ई टू पावर वाई को इधर कर देते और दोनों तरफ, लेकिन घुसा पड़ा है वन, वन अगर जाएगा तो e to power x into e to power v के आगे माइनस वन हो जाएगा और कहेगा अब, अब हटो <laughs> अब ट्रांसफर करो, तो ये हम कर नहीं सकते। तो आपको दिख रहा है कि एक्स प्लस वाई पूरा ग्रुप एक साथ दिख रहा है, ये पूरा ग्रुप एक साथ दिख रहा है ना, तो इसको क्या मानेंगे, वी। बस यही तरीका है। Let x plus y is equal to v, इसको डिफ्रेंशिएट करो, differentiating with respect to x, with respect to x मतलब एक्स को रेस्पेक्ट देते हुए, ये मतलब होता है, ऐसा लिखा जाता है कि एक्स के चेंज होने पर वी कितना चेंज हो रहा है। तो ये क्या हो जाएगा, one plus d y by d x is equal to d v by d x. तो यहाँ से d y by d x की वैल्यू क्या निकलेगी, अच्छा डायरेक्ट ही लिख दें, यही चाहिए ना आपको पूरा, अरे निकाल दो, तो क्या आएगा d v by d x minus one. अब इस वैल्यू को उठाइए और इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दो, putting the values in equation one, putting the values, value मतलब दो वैल्यू है ना यहाँ पर, वैल्यूज इन इक्वेशन वन रखिए जरा, इसकी वैल्यू क्या लिखी है आपने डी आर डी एक्स को, d v by d x minus one plus one is equal to e to power v, one cut गया तो डी वी के नीचे ई टू पावर वी आ जाएगा और डी एक्स हो जाएगा अकेला, इसको ऊपर ले जाओ e to power minus v d v integrate कर दोगे, डी एक्स इंटीग्रेट कर दोगे, ई टू पावर माइनस वी का integration minus e to power minus v is equal to x plus c, v का मान रख दो तो minus e to power minus x plus y is equal to x plus c. अब आंसर को यहाँ भी छोड़ सकते हो और थोड़ा सा इसको कैलकुलेट कर सकते हो, माइनस को उधर ले जाओ तो आएगा e to power minus x plus y is equal to minus x minus c. पहुंचिए यहाँ पर। अब वैसे तो यही आंसर लिख सकते हो, चाहो तो इसको one upon e to power x plus y is equal to minus bracket में एक्स प्लस सी कर सकते हो, इसको उधर ले जा सकते हो तो one is equal to minus x plus c e to power x plus y ले सकते हो, चाहो तो इधर ला सकते हो तो x plus c e to power x plus y plus one बराबर जीरो। किसी भी फॉर्मेट पे आंसर छोड़ सकते हो, लेकिन माइनस वन तो हटाना पड़ेगा ना, थोड़ा सा अजीब लग रहा है, तो नोट करिए इसको।
इसकी पहचान ही यही है कि पूरा ग्रुप जो है ना वो एक साथ होगा। ऐसा नहीं एक जगह एक्स प्लस वाई हो, एक जगह एक्स माइनस वाई हो, नहीं चलेगा, एक पूरा ग्रुप होगा। हाँ, ये हो सकता है कहीं पर एक्स प्लस वाई का स्क्वायर लिखा है, कहीं पर एक्स प्लस वाई लिखा हुआ है, तो पूरा ग्रुप एक साथ दिख रहा है, तो उसको वी मान सकते हैं, ठीक है। मतलब वी मानने के बाद पूरा का पूरा फंक्शन वी और एक्स में कन्वर्ट हो जाना चाहिए। नोट करिए। अब देखिए d y by d x is equal to tan x plus y, पहचान में आ रहा है एक्स प्लस वाई एक जगह आ रहा है पूरा ग्रुप, जिसको आप कुछ मान लेंगे v, let x plus y is equal to v, differentiate कर दो। डिफ्रेंशिएटिंग मतलब अंडरस्टूड है विद रेस्पेक्ट टू एक्स हो रहा है, तो one plus d y by d x is equal to d v by d x. अब आप कहेंगे डिफ्रेंशिएटिंग भी ना लिखें, समझ लें हो रहा डिफ्रेंशिएशन, तो कुछ तो लिखोगे ना, आप पूरा लिखोगे। तो यहाँ से d y by d x की वैल्यू क्या आएगी, आएगा d v by d x minus one. इस वैल्यू को उठाओ इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दो, putting these values, putting these values in equation one, तो ये क्या हो जाएगा, आएगा d v by d x minus one is equal to tan v. अब वन को उधर ले जाना पड़ेगा, मजबूरी है, इसको अकेला करना पड़ेगा। तो d v by d x is equal to क्या हो जाएगा, टेन वी प्लस वन। इसको पूरा वी का फंक्शन मानना पड़ेगा, वन को अलग नहीं कर सकते। ये डी वी के पास आएगा तो ये क्या बन जाएगा, d v upon tan v plus one is equal to d x. Integrating both the side, यहाँ तक पहुँचे फिर आपके ज्ञान का टेस्ट लिया जाए। देखिए छोड़िए कर ले, सीधा आइए, इसको साइन कॉस में कन्वर्ट करिए, बस हो गया भाई। साइन अपान कॉस करोगे तो आएगा cos v upon sine v plus cos v d v is equal to, फिलहाल इसको एक्स प्लस सी कर दो, इक्वेशन नंबर इसको टू डाल दो। क्या इसका इंटीग्रल आता है आपको? दो मिनट का समय देते हैं, आप सोचिए। आप चाहते हैं डिनोमिनेटर को टी मान लें, इधर देखिए, और इसका डिफ्रेंसिएशन ऊपर प्रेजेंट हो जाए, यही आप चाहते हैं। तो उसके लिए आपको बताया यह गया था कि जो न्यूमरेटर है ना कॉस वी, उसको आप क्या चाहते हैं, आप चाहते हैं कि d by d x of क्या करें आप, sine v plus cos v, और ये किसके इक्वल आ जाए, ये आ जाए, ये आप चाहते हैं ना। तो उसके लिए किसी चीज़ से आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो आता है a into d by d x of denominator plus b into denominator, यानी कि sine v plus cos v. ये हम लिख देते हैं किसकी जगह, कॉस वी की जगह। भाई अगर आप चाहते हैं इसका डिनोमिनेटर का डिफ्रेंसिएशन ऊपर हो तो नीचे को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो इसका cos v minus sine v आएगा। इधर देखिए cos v minus sine v आएगा ना, तो ऊपर cos v minus sine v करने के लिए आपको साइन वी माइनस करना पड़ेगा। अब साइन वी माइनस कर दोगे तो इसका d by d x present हो जाएगा ना, लेकिन आप साइन वी प्लस भी तो करोगे ना, और जब साइन we के नीचे इसको लिखोगे फिर वही पर बात लटक जाएगी। तो हमने क्या किया, d by d x of denominator plus b into denominator, ये किसकी जगह लिखा हमने, ये लिखा न्यूमरेटर की जगह। इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो cos v is equal to a, इसको डिफ्रेंशिएट करो तो लिखा गया है cos v minus sine v plus b, इसकी वैल्यू क्या आएगी, ये तो वही लिखा है ना, sine v plus cos v. अब इसको चूंकि आपको ए और बी की वैल्यू चाहिए ना, तो आप इसके करस्पॉन्डिंग कोफिशिएंट एक साथ लिखो, कॉस वी कॉमन ले लो, यहाँ क्या बचेगा ए प्लस बी और प्लस साइन वी कॉमन ले लो तो आएगा b minus a. Equating the coefficient, इधर क्या लिखा है, इधर लिखा कॉस वी, कोफिशिएंट को इक्वेट कर दो, इक्वेटिंग द कोफिशिएंट। देखिए कॉस वी के साथ क्या आ रहा है यहाँ पर ए प्लस बी, और यहाँ पर क्या आ रहा है वन, तो ए प्लस बी की वैल्यू क्या आ गई वन, इक्वेशन नंबर थ्री। साइन we के साथ क्या आ रहा है बी माइनस ए, इधर क्या आ रहा है जीरो, तो बी की वैल्यू किसके इक्वल हो गई ए। जब बी को ए रखोगे तो टू ए हो जाएगा, टू ए बराबर वन, ए की वैल्यू वन बाई टू, तो दोनों की वैल्यू क्या आ जाएगी <clears throat> वन बाई टू आएगी। <clears throat> तो इस, इस वैल्यू को उठा करके कहाँ रख दीजिए यहाँ, और इसका यूज यहाँ कर दीजिए उठा करके, ठीक है। नोट करिए यहाँ पर पहले, मतलब Integration की टेस्टिंग ये है, Differential Equation का काम यहीं से खत्म हो गया। अब Integration आपको आना चाहिए जो आर डी शर्मा में आपने बत्तीस एक्सरसाइज पढ़ी है, ठीक है। नोट करिए, हम इक्वेशन नंबर <clears throat> ए बी की वैल्यू कहाँ रखेंगे, इक्वेशन नंबर स्टार में, और उसको इक्वेशन टू में यूज किए दे रहे हैं। Putting a and b, putting a and b in equation star and using in equation two, using in equation two. देखिए एक्चुअली इक्वेशन टू में कॉस वी के अपान भी ये लिखा है ना, आपने तो केवल न्यूमरेटर लिखा है, तो ये क्या बन जाएगा, ए की वैल्यू क्या है वन बाई टू, वन बाई टू ऊपर क्या आएगा cos v minus sine v upon sine v plus cos v, b की वैल्यू क्या है one by two sine v plus cos v upon sine v plus cos v को इंटीग्रेट करेंगे किसके रेस्पेक्ट में, वी के रेस्पेक्ट में, उधर क्या है एक्स प्लस सी। अब मैं डायरेक्ट कर रहा हूं, इसको टी मानेंगे तो इसका डिफ्रेंसिएशन ऊपर प्रेजेंट है, इसीलिए ड्रामा किया गया है, तो इसका डायरेक्ट क्या हो जाएगा one by two log sine v plus cos v और प्लस वन बाई टू इसका वी हो जाएगा is equal to x plus c. काम खत्म। अब वी का मान रख दो, आंसर आ गया।
मतलब Differential Equation वहीं तक खत्म हो गया, अब इसके बाद इंटीग्रल का काम शुरू हो गया है। तो v का मान रखो, क्या आएगा ये, अच्छा एक मिनट देखिए, ये one by two, one by two उधर जाके two x plus two c हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका log, log sine v, sine v बोले तो x plus y plus cos x plus y is equal to two x, sorry plus v भी तो है, प्लस वी, वी बोले तो x plus y is equal to two x plus two c. Answer यहाँ भी छोड़ सकते हैं, इन्होंने कहाँ भी छोड़ा है, जहाँ से भी छोड़ सकते हैं आप। और आप चाहें तो लॉग को एक तरफ कर दो, लिखा रहने दो, log sine x plus y plus cos x plus y, log चूंकि मॉड में लिखा जाता है इसलिए, क्योंकि लॉग निगेटिव अनडिफाइंड है, इज इक्वल टू, देखो टू एक्स में एक्स माइनस होगा, एक्स हो जाएगा, वाई उधर जाएगा माइनस वाई, और प्लस टू सी को आप लिख सकते हैं सी डैश। तो ये आपका Differential Equation है। अब वाई को इधर लिखो उधर लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता, आंसर यही आएगा। नोट करिए। देखो पहले तो आप इसको चेक करेंगे कि क्या डी वाई का फंक्शन डी वाई के साथ आ सकता है, नहीं आ सकता, बड़ा मिक्सिंग लिखा हुआ है, लेकिन ये पूरा ग्रुप एक साथ है। जब ये पूरा ग्रुप एक साथ मिलता है तब आप काम करेंगे। अगर यहाँ पर x minus two x plus y होता केवल तो नहीं कर सकते आप, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, हम यहाँ एज्यूम क्या करेंगे, एक्स प्लस वाई को वी एज्यूम कर लेंगे। आप टी एज्यूम कर लो, बोले क्या वी का रिश्तेदार है, कोई अन्य फंक्शन एज्यूम करेंगे। डिफ्रेंशिएट करो इसको, डिफ्रेंशिएटिंग, ये क्वेश्चन वन है, तो ये क्या हो जाएगा, one plus d y by d x is equal to d v by d x. तो यहाँ से d y by d x की वैल्यू क्या निकलेगी, d v by d x minus one. अब इसको उठाओ और इक्वेशन नंबर वन में रख दो, putting these values in equation one, putting these values in equation one. इसकी जगह क्या लिखेंगे आप, d v by d x minus one is equal to v plus two upon two v minus one. अब फिलहाल ये वन हटाओ, यहीं से काटते हैं हम, इसको हटाया यहाँ से, उधर कर दिया प्लस वन, अब ले लिया एलसीएम, तो d v by d x is equal to क्या आएगा, v plus two plus two v minus one upon two v minus one. तो ये आपका क्या बनेगा, ये बनेगा d v by d x is equal to, ये आएगा three v plus one, three v plus one upon two v minus one. अब ये पूरा का पूरा वी, वी का ज़्यादा कैलकुलेशन देखो गड़बड़ तो नहीं है, बस कैलकुलेशन गड़बड़ नहीं होना चाहिए। ये आएगा आपका कैलकुलेशन होकर के three v plus one upon, हाँ ठीक ही होगा। इस पूरे को इसके साथ ले आओ, two v minus one upon three v plus one d v integrate कर दो, is equal to d x को इंटीग्रेट कर दो। अब इसका इंटीग्रल आपको आना चाहिए। इसका इंटीग्रल निकालने का तरीका क्या है, देखो ध्यान से, ये डिग्री वन है ना, ऊपर की डिग्री वन है, तो v और v कैंसिल कर दो, v और v कैंसिल कर दीजिए। कैसे कैंसिल करेंगे, ये सेम चीज़ ऊपर ले आओ, क्या करेंगे, यहाँ से टू कॉमन ले लो, हमको ये बनाना है ना इसमें, या नहीं आता तो डिवाइड कर दो, इंटर के स्टूडेंट को नहीं आता तो फिर दिक्कत हो जाएगी। टू कॉमन ले लिया तो ये क्या बन गया, ये बन गया v माइनस हाफ बन गया। हमको इसको थ्री वी बनाना है तो थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, तो थ्री से डिवाइड कर दो और थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, बन गया थ्री वी, और प्लस वन कर दो और माइनस वन कर दो, इतना हमने ड्रामा कर दिया, चलेगा। पहले हमने पूरे में टू से कॉमन ले लिया तो बन गया आपका v माइनस हाफ, फिर हमने पूरे में थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया इतने में से, तो किया तो कितना आ गया three v minus three by two. अब इसमें प्लस वन कर दिया और माइनस वन कर दिया, और अपान क्या लिखा है इसमें three v plus one d v, और इधर का एक्स प्लस सी लिख दिया, काम खत्म कर दें। यहाँ पर देखिए ये इंटीग्रल टू बाई थ्री बाहर लिख दें, चलेगा। देखो थ्री वी प्लस वन अलग कर दो, थ्री वी प्लस वन, और ये माइनस थ्री बाई टू और माइनस वन क्या हो जाएगा, माइनस का फाइव बाई टू, तो माइनस का फाइव बाई टू, और इसको अलग अलग कर दो, थ्री वी प्लस वन इसके नीचे और थ्री वी प्लस वन इसके नीचे, और ये हो गया d v is equal to x plus c. Calculation गड़बड़ ना हो, देखे रहिएगा, क्योंकि हमसे ये बड़ी दिक्कत होती है कैलकुलेशन मिस्टेक होने के चांसेस। ये लिख लिया ना, तो ये हो गया टू बाई थ्री, ये वन बचेगा ना, वन का integral v minus five by two, और इसका इंटीग्रल क्या होगा, one by three log three v plus one is equal to x plus c. अब ब्रैकेट को खोल दीजिए, या टू बाई थ्री को उधर ले जाओ, काम ही खत्म कर दो। V minus five by six log three v plus one is equal to, ये आएगा three by two x plus three c by two, उधर ही कर, कर दिया। वी का मान क्या है, एक्स प्लस वाई है ना, तो आएगा x plus y minus five by six log three x plus three y plus one is equal to three by two x plus इसको सी डैश मान लो, अभी मान लो या बाद में मान लेना, अभी प्लस यही, अच्छा मान लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहे तो आंसर यही छोड़ दो, या आप चाहो तो इस लॉग को उधर ट्रांसफर कर दो, इसको उधर ले आओ तो एक्स कैलकुलेट हो जाएगा ना आपका। लॉग निगेटिव है इसलिए उधर ट्रांसफर करना चाहते हैं, कर लेंगे ट्रांसफर, लॉग को उधर ट्रांसफर कर दो, इसको इधर ले आओ, ये आपका जो भी बनेगा ये आपका आंसर होगा। ठीक है, नोट करिए।
ये जो टू है ना, इस टू को ये देखिएगा, इसको थ्री सी लिखाने दो, इस टू को इधर ले आओ तो ये बन जाएगा टू एक्स, ये बन जाएगा टू वाई, ये बन जाएगा फाइव बाई थ्री, ठीक है। अब ऐसा करो इसको अकेले ही कर दो, निगेटिव है ना, इसको इधर ले आओ तो आएगा two x minus three x plus two y minus three c is equal to five by three log three x plus three y plus one. ये क्या बनेगा, two y minus x minus three c को मान लीजिए plus c dash is equal to five by three log three x plus three y plus one. अब चाहे फाइव बाई थ्री को उधर लाओ चाहे ना लाओ, यही आपका आंसर हो गया। अच्छा, ये एक वर्ड आता है particular solution and general solution, दोनों का मतलब मैं बता देता हूँ। यहाँ पर एक कांस्टेंट आया है ना सी, अगर सी चेंज होता रहेगा तो कर्व का इक्वेशन भी चेंज होता रहेगा, ठीक है। तो ये हो गया जनरल, सबके लिए है। अब एक पर्टिकुलर बोले, पर्टिकुलरली आपके लिए हमने ये बनाया है, तो सी की वैल्यू क्या हो गई, फिक्स। तो जब एक्स और वाई की वैल्यू दे दी जाए कंडीशन और एक सी की वैल्यू फिक्स निकल आए तो वो उस पर्टिकुलर उसी कर्व का इक्वेशन होगा जिसके बारे में बात की जा रही है, इसीलिए उसको हम पर्टिकुलर Solution कहते हैं। बड़े क्लासेस में इसका नाम चेंज होगा लेकिन इसका तरीका भी चेंज होगा, उसको पर्टिकुलर बताने के लिए कुछ ज़्यादा वो करना पड़ेगा। नोट करिए जरा इसको। D y by d x is equal to cos x plus y, दिख रहा है आपको एक ग्रुप पूरा एक साथ, इस ग्रुप को मान लो। अच्छा, ज़्यादातर यही ग्रुप आ रहा है क्या पास में? <laughs> जी, ग्रुप चेंज किया जाए क्या? अरे वे एक वाला अच्छा कर लेते हैं। यहाँ से क्या निकलेगा, one plus d y by d x is equal to d v by d x. तो d y by d x की वैल्यू क्या निकलेगी, d v by d x minus one, रख दो यहाँ उठा करके। अब डायरेक्ट थ्योरी नहीं लिख रहे हैं, तो ये क्या आएगा, d v by d x minus one is equal to cos v. तो d v by d x की वैल्यू क्या होगी, one plus cos v, v का पूरा फंक्शन डी वी के साथ आ जाएगा, तो d v upon one plus cos v is equal to d x, integrating both the side. अब बताओ मेथड क्या इसका होगा। एक तो मेथड ये है, इसके कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई कर दो तब भी आ जाएगा, और एक, एक दुश्मन यहाँ पर है, कॉस का दुश्मन वन होता है, तो वन कॉस को कैंसिल कर देता है, d v upon one plus two cos square v by two minus one is equal to इसका एक्स प्लस सी हो जाएगा। ये वन बाई टू अलग हो गया, ये होगा sec square v by two d v. Sec square x का इंटीग्रल क्या होता है, टेन एक्स, और एक्स जगह अगर ए एक्स प्लस बी हो तो वन बाई ए बाहर होता ना, तो one by one by two बाहर हो जाएगा, इसका आएगा tan v by two is equal to x plus c, ये टू से टू कट गया, तो टेन वी बाई वी की वैल्यू क्या है, x plus y by two is equal to x plus c. या तो आंसर यही छोड़ दीजिए या टेन को उधर ट्रांसफर कर दीजिए, तो आंसर को आप कोई भी फॉर्मेट ले सकते हैं, यही छोड़ दीजिए, क्या दिक्कत, काय को ट्रांसफर करेंगे उसको, टेन को ट्रांसफर करेंगे तो सी टेन के अंदर आ जाएगा, फिर वो कोई कहेगा tan x plus tan c खोल दीजिए, तो काय को खोल दीजिए, यही आपका आंसर है।